दोस्तों जिन्दगी में बदलाव पहुच चरूदी समय के साथ ढ़लना जिसने सीख लिया उसे खुद समय भी हरा नहीं सकता है और जो वेक्ती समय को मात दे सकता है वो अपने मन को भी मात दे सकता है और उसने अपने मन को मात दे दिया, उससे उसकी सफलता कभी तूर नहीं जा सकती जितने भी सफल इंसान हुए हैं इस दुनिया में, उन्होंने सफल होने का बस एक ही मुलमंतर बताया है अपनी जिंदगी में बदलाओ जैसे पानी खुद को हर साचे में ढाल लेता है मिठे के साथ मीठा, खारे के साथ खारा और कड़वे के साथ कड़वा बस इतनी सी लागत है इस जिंदगी को बहतरीन जिंदगी बनाने के लिए तो आईए आज ऐसे ही अपनी जिंदगी को सफल बनाने के लिए जीवन बदलाओं से संबंधित प्रेनादाई वे अन्मोल विचारों को संते हैं अंदेरे को हटाने में वक्त पर बाद मत करें बलकि दिये को जलाने में वक्त लगाई दूसरों को नीचा दिखाने में नहीं खुद को उचा उठाने में वक्त लगाई दिन में एक बार उस इंसान से जरूर बात करूं, जो तुमसे बात करने के लिए पुरा दिन इंतजार करता है अगर लाइफ को समझना है तो पीछे देखो और यदि लाइफ को चीना है तो आगे देखो कमाओ, कमाते रहो, और तब तक कमाओ, जब तक महगी चीज सस्ती ना लगने लगे सबसे बड़ा रोख, क्या कहेंगे लोग ऐसी सोच और मानसिक्ता का त्याग पहुँच चरूद जो इंसान हार के डर से कभी आगे नहीं बढ़ता वो इंसान जीवर में कभी काम्याब नहीं हो सकता जब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाईयों की वजह दूसरों को मानते हैं तब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाईयों को मिटा नहीं सकते जिंदगी में हमारा वक्त हमारे लिए बहुत किम्ति呢 इसलिए इसे दूसरों के हिसाब से जीने में बरबाद नहीं करना चाहिए वरना जिंदगी में, अंतिम पल में यह अफसोस होगा कि जो चाहा वो किया नहीं और जो किया वो चाहाँ एक खेट जो बंजर है वह बिना संघर्स के उपजाओ नहीं हो सकता उसी प्रकार जब तक एक आदमी अपने जीवन रूपी खेट में संघर्स नहीं करता है उसके जीवन में हर याली कभी नहीं आएगी पानी हर प्रकार के साचे में आसानी से रह पाता है क्योंकि उसे खुद को हालातों के हिसाब से बदलना आता है जल्दी जागना हमेशा ही फाइदे मन दोता है फिर चाहे वो नीन से हो या एहम से हो या फिर वहम से हो जीतने वाले लोग कभी हार नहीं मानते हैं और हार मानने वाले लोग कभी जीत नहीं सकते लोग क्या सोचते हैं ये आपके लिए फर्क नहीं पड़ता लेकिन आप अपने लिए क्या सोचते हैं ये आपके पूरे जीवन पर फर्क डारता है आपको कामयाभी तब मिलती है जब आपके सपने आपके बहानों से बड़े होते है समय सबसे मूल लिवान होता है इसका सदूपयोग करे अगर आप समय को बरबाद करेंगे तो समय एक दिन आपको बरबाद करतेगा जब तक हम यह जान पाते हैं कि जिन्दगी क्या है तब तक यह आधी खत्म हो चुकी होती है विपरित परिस्थिती का होना ही सफलता मिलने का सूचक है सिर्फ आपको सही दिसा में परिस्रम करने की जरूरत होगी यदि व्यक्ति अपनी सक्तियों को बहचान ले तो वह कुछ भी बराब्त कर सकता है फिर हम क्यों विप्रित परिस्थिती से हार मान कर दुखी हो जाते हैं। संसार में कौन है जो सुखी है? सब दुखी है। कोई अपनी दुख से दुखी है तो कोई दूसरों के सुख से दुखी है। अगर आप सही हो तो कुछ सही सावित करने की कोशिस ना करो। बस सही बने रहो गवाही खुद वक्त देगा दूसरों की काम बिगारने वाले लोग एक ढूलो तो हजार मत दे पर दूसरों की काम बनाने वाले हजारों में कोई एक होता है अगर जिंदगी में सुकून चाहते हूँ तो लोगों की बातों को दिल से लगाना छोड़ दो जीवन में तीन मंत्र हमेशा याद रगा आनंद में वचन मत दीजिये कुरोध में उत्तर मत दीजिये और दुख में निर्णा मत दीजिये अपनी सक्ती और कमजोरी को जाने अपनी सक्ति का प्रयोग सफलता प्राप्त करने के लिए कीजिए और अपनी कमजोरी को अपना ताकत बनाने का प्रयास करें न संखर्स ना तकलीफ तो क्या मजा है जीने में बड़े बड़े तुफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में साख बनाने में 20 साल लगते हैं और उसे गवाने में बस 5 मिनट लगते हैं अगर आप इस बारे में सोचेंगे तो आप चीजें अलग तरह कैसे करेंगें अगर धन दूसरों की भलाई करने में मदद करें तो इसका कुछ मूल लिया है अन्य था ये सिर्फ बुराई का एक ठेर है और इससे जितना जल्दी छुटकारा मिल जाए उतना बहितर है बागी यहां तक पहुंच गए हो तो इसका मले वीडियो आपको काफी पसंद आया है तो आपसे निवे दिन हैं कि अंगूठे वाला बटन दबा के इसे लाइक जरू करें बागी अपने दोस्तों और लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें दूसरा चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरू करें अगली वीडियो में गाड ब्लेस योड़